हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते हो, लास्ट टाइम हमने bond order का वीडियो बनाया था। उस वीडियो में हमने 20 इलेक्ट्रॉन्स तक के कंपाउंड की बात किया था bond order निकालने के लिए। लेकिन उसके बाद मैंने जो टॉपिक बताया था कि जैसे कि इनऑर्गेनिक कंपाउंड में रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे कि सी एल ओ टू हो गया, C L O four minus हो गया, C L O three minus हो गया, arsenic acid, arsenous acid, sulphate, phosphate, nitrate, ozone, carbonates, ये सारे बहुत सारे ऐसे कंपाउंड हैं जो 20 इलेक्ट्रॉन के बियॉन्ड लाई करते हैं, ठीक है। उनमें 20 इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा टोटल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, that means, तो उनके bond order कैसे निकालने एग्जैक्टली वो वीडियो शायद छूट गया था, तो उसी के बारे में हम बूस्ट कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूँ। विद इन अ सेकेंड आप उसको भी कैलकुलेट करते हो, जैसे कि आप जानते हो कि कैलकुलेशन काफ़ी फास्ट होना चाहिए, ठीक है। तो उसको कैसे कैलकुलेट किया जाए, क्या कर दें, क्या ट्रिक्स इस्तेमाल करें कि उसमें विद इन अ सेकेंड आपका कैलकुलेशन आ जाए, आपका bond order भी कैलकुलेट हो जाए। और दूसरी सबसे अच्छी बात है कि इस तरह के जो कंपाउंड होते हैं ना वो रिजोनेंस करते हैं, ठीक है। इस तरह के जो कंपाउंड होते हैं नॉर्मली वो रिजोनेट करते रहते हैं। तो उनमें कई बार इसे पूछा जाता है कि अगर इस तरह के आपके पास कंपाउंड है तो उनके कितने रिजोनेंस खींच सकते हो आप, कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ होते हैं। हालांकि रिजोनेंस पे मैंने वीडियो बना रखा है, लेकिन इस तरह की इनऑर्गेनिक कंपाउंड में भी ट्रिक्स काम करते हैं और आप बता सकते हो देख करके इनके कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप खींच सकते हैं, कितने बना सकते हैं। आप देख करके, आपको ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। ऐसा कई कई बार ऐसे भी कंपाउंड आएंगे जिनका स्ट्रक्चर आपको सही से ड्रॉ भी नहीं कर पाओगे, या ड्रॉ करोगे तो गलत हो जाएगा, बट उसकी जरूरत नहीं है। आप सीधा नंबर बता सकते हो देख करके कि इनके कितने स्ट्रक्चर्स ड्रॉ हो सकते हैं, राइट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बहुत ही फेमस कंपाउंड है जो कि आप लोग जानते हो, जैसा कि ये C O three two minus carbonate, everybody is known, ठीक है। पहले मैं इसके जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, आ, कैसे हमको पता है कि नंबर ऑफ 20 से ज़्यादा, total number of greater than 20 electrons, तो कैसे पहले वो देख लेते हैं। कार्बन को जो एटॉमिक नंबर होता है वो 6 होता है, ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8, राइट। ऑक्सीजन कितना लिखा हुआ है यहाँ पे नीचे देखो, 3 times and minus two, that is a two, minus two का मतलब क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन बाहर से आए मेरे पास, तो दो इलेक्ट्रॉन आए एक्सेस में आए ना, इसलिए मैंने क्या किया इसको ऐड कर लिया, ठीक है। अगर यहाँ प्लस होता है बाय डिफॉल्ट, अगर मान लो किसी कंपाउंड में प्लस चार्ज, तो प्लस का मतलब होता है उस कंपाउंड से इलेक्ट्रॉन चले गए, वैकेंट हो गया, खाली हो गया, उसने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए, ठीक है, तो हम माइनस कर देंगे। लेकिन यहाँ इलेक्ट्रॉन हमें मिले तो इसलिए यहाँ पे क्या करेंगे हम प्लस। अब इसको टोटल आप ऐड करोगे तो ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन से ज्यादा आएगा, greater than twenty electron, right, twenty electron. तो अब इनका bond order कैसे निकालेंगे? लास्ट टाइम मैंने 20 इलेक्ट्रॉन तक के ही bond order बताए थे, इस तरह के कंपाउंड के नॉर्मली bond order नहीं बताए थे। तो ट्रेडिशनली क्या होता है कि हम 20 तक तो सीख लेते हैं, लेकिन कई बार क्वेश्चन पेपर में जो आता है वो 20 इलेक्ट्रॉन के बियॉन्ड पूछ लेता है कि इनके bond order बताओ आप। तो उसके लिए एक बड़ा सा मेथड है जो आपको बुक में मिल जाएगा। नॉर्मली उनके लिए जो मेथड यूज किया जाता है bond order निकालने के लिए, bond resonate between the atom, ठीक है, divide by resonating structure R S, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप कोई कंपाउंड का स्ट्रक्चर आप ड्रॉ कर पाते हो तो आप इससे bond order निकाल लोगे, ठीक है। ऐसा कोई कंपाउंड आ गया जिसका स्ट्रक्चर आपको बनाने में तकलीफ हुई, प्रॉब्लम हुई, तो आप तो पूरा टाइम स्ट्रक्चर खींचने में लगा दोगे, तो आप क्वेश्चन कब सॉल्व करोगे, राइट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करो, फिर उसको उसके इतने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर से आप क्या करो, डिवाइड करो। आपको ये भी पता होना चाहिए कितने रिजोनेंस खींच सकते हो, कितने रिजोनेंस उसके ड्रॉ होंगे। तो ये सारे डेटाज आपको पता होंगे तभी आप bond order निकाल पाओगे। जैसे कि मैंने बहुत सिंपल से एग्जांपल लिया सी ओ थ्री टू माइनस, जिसका स्ट्रक्चर आप आसानी से ड्रॉ कर सकते हो।
जैसे कि सी ओ थ्री टू माइनस का नॉर्मल स्ट्रक्चर जो होता है इस तरह से कुछ होता है, ठीक है। अब इसमें रेजोनेंस होने लगता है। रेजोनेंस की कंडीशन आपको पता है, छह कंडीशन मैंने पढ़ा रखा है। ये इधर घूमेगा, ये इसके साथ इधर रेजोनेट कर जाएगा, तो टोटल जो रेजोनेट करेगा तो जो लोन पेयर है, जो माइनस चार्ज है वो डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा, और जो डबल बॉन्ड है वो लोन पेयर है चार्ज में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे एक बार डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पे के ऊपर क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ठीक। एक स्ट्रक्चर आपने ये ड्रॉ किया। अब उस उल्टा आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि सर जैसे डबल बॉन्ड यहाँ था, पहले डबल बॉन्ड यहाँ था, अगला डबल बॉन्ड यहाँ भी आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। तो आप वो डबल बॉन्ड और खींच सकते हैं, दूसरा दिखाई दे रहा है, हाँ ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मैंने क्या किया, यहाँ पे ओ के ऊपर माइनस और यहाँ पे मैंने क्या किया, इस ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड। तीसरी कोई पॉसिबिलिटीज है ही नहीं, आप तीन स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हो। आप देखोगे आ, सारे माइनस चार तीनों ऑक्सीजन पे एक एक करके आ चुके हैं, ठीक है। एक बार यहाँ पे आया दैट इज दिस वन, फिर एक बार यहाँ पे आया, एक ऑक्सीजन को पकड़ लो, दैट इज यहाँ पे माइनस चार्ज आया, और फिर एक बार यहाँ यहाँ पे कॉर्नर पे दैट इज दिस वन, ये डबल बॉन्ड आया, ये डबल बॉन्ड आया, ये डबल, हाँ तीन डबल बॉन्ड आ चुके हैं। एक बार इसके बीच में डबल बॉन्ड आया, एक बार इसके बीच में, एक बार इसके बीच में। आपने डबल बॉन्ड देख सकते हो, हर एक एटम के बीच में एक एक बार डबल बॉन्ड आ चुका है, यानी कि हमारा रेजोनेंस कंप्लीट हो गया, राइट। वो भी मैं सिखा दूंगा कि कैसे रेजोनेंस कंप्लीट होता है, कैसे आप पता कर सकते हो कि इसके तीन ही स्ट्रक्चर ड्रॉ होंगे, राइट। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हमें ये देखना है कि ऐसे एटम को सेलेक्ट करो, ठीक है, जिसके बीच में बॉन्ड क्या हो रहे हैं, बदल रहे हैं। जैसे कि मैंने मान लो ये एटम सेलेक्ट किया, दो कार्बन और ऑक्सीजन, यहाँ पहले कितने बॉन्ड थे, दो थे। इस स्ट्रक्चर में कितने बॉन्ड हुए, एक हुए। इस स्ट्रक्चर में कितने हुए, एक है। तो सबको क्या करो, आप ऐड कर लो, two plus one plus one, total कितने हुए, फोर। टू प्लस टू टोटल कितने हो गए, फोर हो गए। टोटल स्ट्रक्चर आपके कितने, थ्री। तो थ्री से फोर को डिवाइड करोगे तो one point three three exactly आया। तो इस तरह से आप ट्रेडिशनली बुकों में जैसे दिया होता है कि इस तरह से आप कैलकुलेशन करते हो, ठीक है। आप एक कंपाउंड लेते हो, उसका रेजोनेंस ड्रॉ करते हो, स्केच ड्रॉ करते हो, आफ्टर दैट आप वो कम एटम सेलेक्ट करते हो जिनके बीच में बॉन्ड का रेजोनेंस हो रहा है, तो उस एटम में कैसे बॉन्ड बदल रहे हैं, चेंज हो रहे हैं, उनको आप ऐड करते हो, और टोटल जितने स्ट्रक्चर ड्रॉ होते हैं उनको आप उससे डिवाइड करते हो, तो आपका bond order निकल आता है, ठीक है। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर है। नॉर्मल कंपाउंड में आप आसानी से निकाल लोगे, जैसे कि सी ओ टू हुआ, सी ओ हुआ, एस ओ फोर शायद फॉस्फेट का भी निकाल पाओ, लेकिन जैसे मान लो C L O three minus, C L O four minus, A S three O, A S O three three minus, A S O four four minus, ठीक है, इस तरह के जब कंपाउंड आ जाएगा थ्री माइनस, इस तरह के जब कंपाउंड आ जाते हैं तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, तो उसके लिए आपको स्केच ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके लिए एक सिंपल सा फार्मूला लगता है, आप उसी से कंपाउंड का आप bond order कैलकुलेट कर सकते हो। उसके लिए आपको रेजोनेंस या स्ट्रक्चर्स ये सब ड्रॉ करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, राइट। तो क्या करना है, एक सिंपल सा फार्मूला याद करना है, उस फार्मूले से आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। बस एक बार दो बार आप करोगे तो आपके क्वेश्चन सारे सॉल्व हो जाएंगे, राइट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल फार्मूला क्या है, वैलेंसी ऑफ पेरिफेरल, पेरिफेरल मतलब surrounded, peripheral atom plus minus that is charge of radicals, यानी कि उस कंपाउंड पे चार्ज कितना है, that is charge, charge of radical Divide by number of peripheral atom, right. आसानी से कैलकुलेट। ये क्या लिखा है मैंने पता नहीं, आ, कुछ अभी समझ में नहीं आएगा, लेकिन जैसे मैंने इसका एप्लीकेशन करना शुरू किया आपको समझ जाओगे कि मैंने क्या किया। एग्जैक्टली इसी का मैं bond order निकाल दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे कि कार्बोनेट है, ये तो इसका ट्रेडिशनल मेथड था जो आपने देखा यहाँ पे, बट इसका bond order कैसे कैलकुलेट करेंगे, राइट। तो होता क्या है, that is a bond order. अब बोला है वैलेंसी ऑफ पेरिफेरल एटम, ऑक्सीजन की वैलेंसी दुनिया जानती है कितनी होती है, टू सर, क्योंकि आउटर मोस्ट में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, टू इलेक्ट्रॉन की कमी होती है ऑक्टेट को पूरा करने के लिए, तो दो इलेक्ट्रॉन दूसरे से मांग लेता है, ठीक है, बॉन्ड कर लेता है, शेयरिंग करता है, जिसकी वजह से वैलेंसी क्या होती है two. How many charge is there, two minus, ठीक है। तो साइन के साथ आप लिखोगे यहाँ पे that is a two minus, लिख दिया। हाउ मेनी पेरिफेरल एटम्स, यहाँ पे ये, ये सेंट्रल एटम है। सेंट्रल एटम को कैसे पहचाना जाता है मैंने वीडियो में बता रखा है हाइब्रिडाइजेशन में, ठीक है। तो ये सेंट्रल एटम है, जहां नंबर कम होते हैं ना उसी को सेंट्रल एटम बोलते हैं। उसके आजू बाजू दैट इज सराउंडेड है, वो किससे सराउंडेड है, ऑक्सीजन से। तो कितने ऑक्सीजन लगे हुए हैं यहाँ पे, थ्री, राइट। तो how many oxygen is there, three. आप उसी से क्या करो, डिवाइड करो, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से टू जाएगा फोर, फोर डिवाइड बाई थ्री कितना आ गया, वन पॉइंट थ्री थ्री। आपने कुछ नहीं किया ना तो इसका कोई स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, सिंपल एक कंपाउंड देखा, उसमें इसी के आ, इसी के पूरा पूरा कंसंट्रेशन जो था इसी एटम पे ही था आपका, यहां तक कि आप इसको भी नहीं देख रहे थे, ठीक है। तो क्या किया, इसकी वैलेंसी आपने लिया, इसके ऊपर जो चार्ज थे वो लिया, और कितने एटम्स थे इसे कनेक्टेड वो लिया, ठीक है, थ्री। तो आपने सिंपली क्या किया, इसको डिवाइड किया, तो जो वैल्यू निकल के आती है वो आपके bond order को शो करती है, ठीक है। जैसा कि आपने ट्रेडिशनल निकाला था कि रेजोनेंस खींचेंगे, उसमें बॉन्ड का एटम के बीच में बॉन्ड का घूमना देखेंगे, रेजोनेटिंग देखेंगे, उसके बाद आप उसको डिवाइड करोगे, फिर आपका bond order निकलेगा। लेकिन इसमें ऐसे करने की चीज़ की जरूरत नहीं है। अच्छा, ये तो एक कंपाउंड था, दूसरे कुछ कंपाउंड की बात कर लेते हैं। अब यही आपको ऑप्शन, यही ये आप फार्मूला नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब आगे के कंपाउंड का bond order हम कैसे कैलकुलेट करेंगे वो आपको देखना है, कैसे करना है। देखो जैसे मान लो मैंने एग्जांपल लिया S O four two minus, right, ठीक है, S O four two minus कैसे करेंगे, ऑक्सीजन का कितना होता है टू, चार्ज कितना है माइनस टू, टोटल एटम कितने हैं फोर, फोर टू जा eight minus two divide by four, eight में से टू जाएगा six divide by four, two three जा सिक्स, टू टू जा four, three by two, one point five आ गया bond order. कुछ किया आपने, आपने ना तो इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, आपने केवल ऑक्सीजन को देखा क्या कैसे है, वही मैंने जो फार्मूला बनाया आपने पुट किया फटाफट फटाफट, आप उसका bond order निकाल दिया वन पॉइंट फाइव। अच्छा, अगर मान लीजिए मैंने S O three two minus लिखा तो what's going on, and two minus two divide by three, three two जा सिक्स, सिक्स में से टू जाएगा four divide by three and bond order goes to one point three three, ठीक है, सही है। और क्या, यहाँ पे ऑक्सीजन की बैलेंस कितनी है टू, और ऊपर charge S O three two minus, ठीक है, टू माइनस लिखा, यहाँ पे ऑक्सीजन कितने तीन है, तो सिंपली आपने कैलकुलेशन किया थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से टू जाएगा four divide by three, bond order is goes right now one point three three. इस तरह से आप ये आसानी से किसी भी एटम के जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड में जो रेजोनेट कर रहे हैं उनके आसानी से आप bond order निकाल सकते हो। और भी कुछ कंपाउंड के हम bond order देख लेते हैं, जैसे कि CO2, CO2 ऐसा एक एटम है जैसे कि लग रहा है सर चार्ज तो है नहीं, हाँ आपने बताया सर चार्ज तो है नहीं, देखो यहाँ पे CO2 मैंने लिखा CO2, राइट। चार्ज कितना सर जीरो। अब इसका कैसे निकालेंगे, कुछ नहीं करना है आपको, सिंपली फार्मूला लगाना, ठीक है। Bond order कैसे करेंगे, ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे टू होता है सर, चार्ज लिखते हैं, चार्ज कितना है जीरो, इसको कितने से डिवाइड करते हैं, जितने इसके नंबर होते हैं टू, तो आप क्या आ जाएगा वैल्यू टू, ठीक है। ये तो कुछ नहीं होगा, ये तो खत्म हो जाएगा टू जीरो, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू कितनी आ गई टू, यानी CO2 का Bond order कैसा होता है टू होता है। देखो यहाँ पे दो बॉन्ड बनाता है, दिस वन, देखो वही सेम चीज इधर भी है, वही सेम चीज इधर है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो Bond order होता है वो कितना होता है टू, आपने इसलिए आसानी से कैलकुलेट कर लिया क्योंकि ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल था और आसानी से आपने इसका क्या किया कैलकुलेशन कर लिया। अच्छा दूसरे कंपाउंड की बात कर लेते हैं, ठीक है, और थोड़ा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड अगर मैं चूज करूँ तो कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने लिखा सी एल ओ, ठीक है, या फिर लिखा C L O three minus, ठीक है, या फिर C L O four minus, right. इस तरह के कंपाउंड बन सकते हैं, राइट। इन सब के Bond order आने चाहिए आपको, क्योंकि आप स्ट्रक्चर ड्रॉ मालूम नहीं आता तो कैसे करेंगे, आसानी से कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है Bond order, ठीक है, यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है that is two, how many charge there zero divide by one, what is going on two, ठीक है। बहुत आसान है। अब इसमें क्या करेंगे, कुछ नहीं किया आपने, आपने बैलेंस ही लिखा, फिर जीरो लिखा, डिवाइड बाई वन किया, टू आगे वैल्यू आसानी से आपने कैलकुलेट कर लिया। सी एल ओ थ्री की वैल्यू अगर Bond order बात करें तो सेम वही चीज करेंगे, ऑक्सीजन की वैलेंसी होती है टू, इसमें होता है minus one, that is that is C L O three, that is one divide by three, three two जा सिक्स, सिक्स में से वन जाएगा फाइव, फाइव डिवाइड बाई थ्री, आप आगे डिवाइड कर लेना, मैथमेटिक्स आपकी बहुत फास्ट है, बहुत तेज है, कैलकुलेशन कर लोगे तो आपका Bond order आसानी से कैलकुलेट हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से कंपाउंड में आप किसी भी एटम का एलिमेंट का कंपाउंड का Bond order आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। जो ट्वेंटी के ऊपर होते हैं आप इनका सबके एटॉमिक नंबर को आप अगर ऐड करोगे तो ट्वेंटी आप क्रॉस कर जाओगे, ठीक है। इसके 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 इसका निकालना है, कुछ नहीं करना है, बस वही सेम चीज जो आप करते आए हो, टू सॉरी टू हाँ two C L O four minus divide by four, ठीक है। कुछ नहीं किया, ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी होती है टू, ऊपर चार्ज कितना है minus one and divide by what four, कितने ऑक्सीजन यहाँ पे फोर लिखे थे ना मैंने, फोर से डिवाइड किया, आप इसको कैलकुलेट करो, फोर टू जा एट, एट में से वन जाएगा सेवन बाई फोर, आप डिवाइड कर लेना आंसर आ जाएगा। ये आपका Bond order, ठीक है। बेहद आसान है किसी चीज का Bond order निकालना, ठीक है। अगर आपके पास ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन से ज्यादा के इलेक्ट्रॉन है तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो कि किसी चीज के Bond order कैसे निकलते हैं। जैसे कि सी एल ओ हुआ, C L O three minus हुआ, C L O four minus हुआ, या आर्सेनिक हुआ, या आर्सेनस एसिड हुआ, फॉस्फेट हुए, वो भी मैं निकाल दे रहा हूँ। सिलिकेट्स हुए, सिलिकेट में S I four four minus होगा तो उसके Bond order आप कैसे कैलकुलेट करते हो, ठीक है, वो हुआ। N O two minus, N O three minus, आप इनके भी Bond order आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। ओजोन, ठीक है, ओ थ्री वो भी रेजोनेंस करता है। तो इस तरह के कंपाउंड का आप Bond order बहुत आसानी से निकाल सकते हो। जैसे कि एक दो एग्जांपल और मैं कर देता हूँ आर्सेनिक के, जिसका आप फिगर शायद ना बना पाओ, लेकिन फिर भी फिगर की जरूरत नहीं है यहाँ पे, आप आसानी से उसके Bond order कैलकुलेट कर सकते हो, राइट। जैसे कि मैं आर्सेनिक एसिड का फार्मूला लिखता हूँ, जैसे कि यहाँ पे, ठीक है, तो मैंने लिखा A S O three three minus, right, मैंने ये लिखा।
आर्सेनस एसिड है, ठीक है, oxygen two, what is going on, three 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 two जा six minus three divide by three, what's going on, six minus three minus three यानी ये थ्री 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 से कैंसिल हो जाएगा, Bond Order आ जाएगा वन, ठीक है। बहुत सिंपल सी मैथमेटिक्स है एक्चुअली, यहाँ पे chemistry है ही नहीं, यहाँ आपकी chemistry लगती है, दैट इज अ फार्मूला, उसके बाद आप सिंपल कैलकुलेशन करते हो तो जो वैल्यू देता है उसका Bond Order होता है एक्चुअली। अगर हम आर्सेनिक एसिड की बात करें A S O four three minus, तो what's going on is there, two minus two divide by four, four two जा एट, एट में से टू जाएगा सिक्स डिवाइड बाई फोर, टू टू जा फोर, टू थ्री जा six, three by two, bond order goes to three by two, that is one point five, ठीक है, आसानी से निकल गया। आप और आसानी से, आप सारे तो मैं नहीं निकाल सकता, अब बाकी आपके प्रैक्टिस के लिए आप इनके Bond Order आप ट्राई जरूर कर सकते हो। जैसे कि ये एक एग्जाम्पल है, P O four three minus, right, N O two minus, ठीक है, एन ओ थ्री माइनस, ठीक है, ozone O three and S I O four four minus. बहुत आसान है ये सब, तो आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हो, कुछ करना नहीं था आपको। सिंपली क्या करना होता है कि आपके वैलेंसी को चेक करना होता है, एटम्स जो आपके पेरिफेरल्स होते हैं, जो सराउंडेड होते हैं सेंट्रल एटम से, उनके पेरिफेरल के आप वैलेंसी चेक करो, वैलेंसी आपको पता होता है नॉर्मली, ठीक है। उसके बाद उसके ऊपर चार्ज देखो, अगर चार्ज है तो आप चार्ज साइन के साथ यूज करो। उसके बाद कितने नंबर आप एटम सराउंडेड है, सराउंड किए हुए हैं सेंट्रल एटम को, ठीक है, दैट इज जैसे कि आर्सेनिक, आर्सेनस में दोनों में देखो एक में थ्री है एक में फोर है, तो मैंने उसी से क्या किया सिंपली डिवाइड, और सिंपल मैथमेटिक्स का कैलकुलेशन होता है, आप आसानी से Bond Order को कैलकुलेट करते हो विद इन अ सेकंड। आप अगर प्रैक्टिस करते हो इन सबके तो बहुत आसानी से आप सिंपली कैलकुलेट कर सकते हो। दूसरी चीज खास बात यह है इसमें यह पूछा जाता है कि जैसे इतने ढेर सारे मैंने ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपाउंड के आ, मैंने आपको स्ट्रक्चर्स बताए, दैट इज Bond Order बताया, तो कई बार ये पूछा जाता है जैसे कि आर्सेनस है या आर्सेनिक है, इनके कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ होंगे, या CO2 हुआ CO3 हुआ, वर्बली अगर पूछ लिया जाए फॉस्फेट के कितने बनेंगे, nitrate, sulphate, sulphite, right, chlorate, perchloric acid, C L O four minus, C L O three minus, इस तरह के अगर एटम पूछ लिया जाए तो आप कैसे बता पाओगे उनको कि इनके कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर। एक्चुअली क्या होता है कि कैसे बताते हैं, कुछ नहीं करना होता है। एक्चुअली जो ऑक्सीजन होता है ना, ऑक्सीजन के जो नीचे नंबर लिखे होते हैं ना, ऑक्सीजन के नीचे जो नंबर लिखे होते हैं ना, वही उसके रेजोनेंस को डिसाइड कर देते हैं। अगर मैं बोलूँ आर्सेनिस, आर्सेनस एसिड में कितने, आर्सेनस एसिड में अगर मैं बोलूँ arsenous acid right right there, ठीक है, अगर आर्सेनस एसिड होए तो यहाँ पे आप देखोगे ऑक्सीजन नंबर कितने हैं, तीन, तो कितने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे इसके, थ्री। आर्सेनिक में देखोगे four, four, C O three two minus था, C O three two minus, मैंने कितने रेजोनेंस खींचे तो उसके तीन, क्यों? क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन के नंबर कितने थे, थ्री थे। आप ऑक्सीजन के नीचे बॉटम पे सबस्क्रिप्ट देखो, जितने नंबर लिखे होते हैं उसके उतने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर होते हैं। CO two, C O two, C O two का लीनियर स्ट्रक्चर होता है, आप ड्रॉ करोगे तो केवल दो ही स्ट्रक्चर ड्रॉ होंगे, क्योंकि ऑक्सीजन के नंबर कितने वहां पे, सी ओ टू, टू नीचे लिखा होता है, that is a two structure. C L O four minus चार स्ट्रक्चर ड्रॉ होगा, C L O, C L two seven two minus उसके भी सात, सात स्ट्रक्चर ड्रॉ होंगे। अलग अलग आप रिजोनेट करते हो ना तो अलग अलग आपको स्ट्रक्चर बनते हैं। C R two seven, C R O four two minus chromate, और एक dry dichromate C R two seven two minus, इस तरह के बड़े बड़े स्ट्रक्चर का आप अगर आ जाए क्वेश्चन में तो आप उनके स्ट्रक्चर को नहीं ड्रॉ करोगे। जैसे कि मान लो C R O four two minus, ठीक है, C R O four minus, ठीक है, C R O four two minus, K two C R O four, right. Potassium di, एक होता है potassium dichromate, K two C R two O seven, that is this one, ठीक है, C R two seven two minus. आप वहां पे इसके बैठ के स्ट्रक्चर ड्रॉ नहीं करोगे तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इन सब स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना आना चाहिए आपको, स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, एक्चुअली bond order निकालना होता है हमें। तो आप वहां पे देख करके ऑक्सीजन के नंबर से आप ये जज कर सकते हो कि कितने इसके रेजोनेंस खींचे जा सकते हैं। नाइट्रेट खींचा हुआ है यहाँ पे, फास्फेट, कोई पूछ ले फास्फेट के कितने रेजोनेंस खींच सकते हो सर, ऑक्सीजन नंबर देख लो चार, तो आप मन में कैलकुलेट कर सकते हो कि चार, कम से कम इसके चार स्ट्रक्चर्स बनेंगे, राइट, चार स्ट्रक्चर्स बनेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आप अलग अलग ऑक्सीजन के नंबर से देख करके इनऑर्गेनिक कंपाउंड के कितने रेजोनेंस स्ट्रक्चर ड्रॉ हो सकते हैं वो आप बता सकते हो, ठीक है। ओजोन, ओजोन सबसे बेस्ट एग्जांपल, आपको ये होमवर्क है, ये होमवर्क दिए हुए हैं, खुद से कुछ काम करो आप थोड़ा सा, ताकि आपको पता लगे कि हाँ एप्लीकेशन जब तक आप सीखोगे नहीं, खुद से नहीं करोगे, ब्रेन वॉश नहीं करोगे, तब तक ब्रेन टीजर जैसे प्रॉब्लम नहीं समझ में आएंगे, ठीक है। ओजोन के आपको नॉर्मली बताने स्ट्रक्चर कितने ड्रॉ होंगे, बहुत ही एडवांस प्रॉब्लम है, अच्छा क्वेश्चन है। ओजोन देख करके आप बताओगे कि तीन होते हैं, लेकिन फिर से आप इसको सॉल्व कीजिएगा ओजोन के नॉर्मली कितने रेजोनेंस आप खींच सकते हो, और उसके bond order तो कैलकुलेट करने ही करने हैं, ठीक है। तो ये आपके होमवर्क से ये आपको जरूर कंप्लीट करना चाहिए। तभी आप ये अगर NEET JEE जैसा सपना आप देख रहे हो तो उसके लिए पूरा डेडिकेशन होना चाहिए। वो डेडिकेशन जब तक आप नहीं होगा तब तक वो केवल बस ऐसे देखते रहेंगे, सपने कभी पूरे नहीं होने वाले, राइट। तो सपना देख रहे हो तो वो कैसे वहाँ तक पहुँचे, डेडिकली कैसे आप डेडिकेट हो जाओ उस काम के लिए, वो अपने आप को खुद से समझ में आता है। क्योंकि <clears throat> सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होता है, हमारा पढ़ाई में मन ही नहीं लगता, ठीक है। पढ़ाई में मन नहीं लगता, गूगल पे जाके सर्च करोगे हजारों तरीके, how to increase your concentration power, कैसे अपनी कंसंट्रेशन पावर को बढ़ाएं, तो वहाँ बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स आ जाएंगे कि ये करो वो करो, पढ़ाई के समय ये कर लो, म्यूजिक ऑन कर लो, ये कर लो, एंथुसियास्ट हो जाओ, थोड़ा सा मोटिवेशन सुन लो, ऐसा कर लो वैसा कर लो, दुनिया भर के ट्रिक्स है। लेकिन ये भी प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये हम पढ़ना ही नहीं चाहते, हमारा एंथुसियाज्म ही नहीं है, हमारा कहीं और एंथुसियाज्म है, तो कहीं और एंथुसियाज्म है तो आप वही भी फोकस करो। ये सब चीज़ें केवल बेकार की हैं, ठीक है। ये उन्हीं के लिए है जिनको डेडिकेशन है, जिनको कुछ करना है लाइफ में, कुछ आगे बढ़ना है, उनके लिए। बाकी तो सब काम है ऐसे लोग पढ़ाते रहेंगे, लोग पढ़ते रहेंगे, बाकी कुछ नहीं होने वाला है, राइट। ये तो उन्हीं के लिए है जो लोग डेडिकेटेड है, जिनको जिनका सपना है इंजीनियर या डॉक्टर बनने का, तो डेडिकेशन बनाए रखें और क्वेश्चन को सॉल्व करते रहें, प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहें, डेडिकेट होकर कुछ चीज़ को एंथुसियास्ट करें, ठीक है। बाकी हर दिन पर डे आप उस चीज़ को, प्रॉब्लम को सॉल्व करते रहे, जो भी प्रॉब्लम आए या जो भी कॉन्सेप्ट आपको प्रॉब्लम होती है उसको नोट डाउन करें, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, ठीक है। ये सारे प्रॉब्लम आपको और, और भी कहीं जगह मिल भी सकता है, ऐसा नहीं है, लेकिन आप <clears throat> जो भी प्रॉब्लम है आप उस पर कमेंट में जाकर के कमेंट बॉक्स कर सकते हैं और सारे प्रॉब्लम को आप नोट करिए, प्रॉपर होमवर्क करते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। आज का सेशन यहीं पे हम कंप्लीट करते हैं, तब तक ले bye bye and take care.